हेलो एवरीवन, देखते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। जैसा कि हम लोग देखेंगे कि कल के क्लास हम लोग करा पढ़ रहे थे तो क्या होगा कि मतलब कि नेटवर्क प्रॉब्लम होने लगा, तो हमने छोड़ दिया था यहाँ पे। और आज हम लोग ये क्लियर करेंगे और कंप्लीट भी करेंगे, जो आप लोग देखते रहे और आपके सामने हम कंप्लीट कर रहे हैं और समझिएगा ठीक से, ठीक है। क्योंकि डेली नेटवर्क प्रॉब्लम हो जाने के चलते अच्छा से पढ़ाई नहीं हो पा रहा है, तो हमने सोचा कि वीडियो अपलोड किया जाए और अच्छा रहेगा, बेटर रहेगा। तो चलिए इसके आगे कैसे सॉल्व करेंगे ये देखते हैं, ठीक है। इसका अगला स्टेप है मेरे प्यारे स्टूडेंट कि हम किसको सॉल्व करें। इसको सॉल्व कर रहे हैं पहले, इसको देखिए, तो इसको सॉल्व कर रहे हैं ना। अब इसका अगला स्टेप क्या होगा, इसको लिखते हैं। इसको मिक्स फ्रैक्शन से सिंपल फ्रैक्शन में, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कर लेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, टेन में फोर से करेंगे तो फोर्टी, ये हो जाएगा फोर्टी वन बाई क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, हो जाएगा ना माइनस। समझ रहे हैं ना, दिखाई भी दे रहा है, अगर नहीं दिखाई देगा तो कहिएगा ना, दिखाई देना ही चाहिए। चलिए दिखाई दे रहा है, देख लीजिए, दिखाई बिल्कुल मस्त दिखाई दे रहा है। और आई होप ऐसा ही दिखाई दे तो और बेटर रहेगा, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं इसके, अगर ये है उसके बाद है माइनस ब्रेकेट, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में करेंगे तो ये हो जाएगा टू फोर टू जाए एट, यानी नाइन बाई फोर हो जाएगा माइनस। उसके बाद इसको देखते हैं, फाइव बाई सिक्स है तो फाइव बाई सिक्स लिखेंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे ना तो ये थर्टी है तो थर्टी। अब आप ही बता दीजिए कि ट्वेल्व और नाइन कितना होता है, यानी ऐसे भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। रूल तो है कि पहले ऐड कीजिए उसके बाद सब्ट्रैक्ट कीजिए। तो आप ऐसे भी देख सकते हैं कि नाइन से एट जाएगा तो वन बचेगा, यहाँ पे थर्टीन हो जाएगा। बोलिए हो जाएगा कि नहीं, बताइए आप ही। तो कहिएगा यस सर हो जाएगा। तो हम इसको लिख देते हैं जो आप देख सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम हो, अगर दिखाई दे ही दे रहा हो तो हमको कमेंट में करके बता सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला स्टेप चलते हैं हम। तो four forty one by ten minus nine by four minus अब क्या है जी, फाइव बाई सिक्स। अब देखिए जब इस ब्रैकेट को हटाएंगे ना मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो ये बाहर हटेगा तो माइनस थर्टीन बाई थर्टी हो जाएगा। अब ये ब्रैकेट हट जाएगा, अब ये ब्रैकेट आ जाएगा, ये ब्रैकेट और उसके बाद ये ब्रैकेट आ जाएगा, एक हट गया, ठीक है, क्योंकि सॉल्व करते जाएंगे तो हटते जाएगा। अब अगले स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसका भी एलसीएम लेंगे तो फोर्टी वन बाई टेन को लिख देंगे ऐसे, नाइन बाई फोर को भी ऐसे ही लिख देंगे, अब माइनस इसको, अब इसका एलसीएम जानते हैं कितना होगा, तो थर्टी होगा। तो आप बताइए कि सिक्स का टेबल थर्टी कितने टर्म में आएगा, तो हम देख रहे हैं कि सिक्स का टेबल मेरे प्यारे स्टूडेंट फाइव, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ओके, अब बताइए ये एक ही टर्म में आएगा तो थर्टी नहीं हो जाएगा। तो आपको I hope समझ में आ गया हो। आपको ये फ्रैक्शन का एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन ये सब आना चाहिए, ठीक है, तभी काफ़ी आसान होता है। Forty one by ten minus nine by four है, अब माइनस, अब इसको सॉल्व कर देंगे तो ये बाहर निकाल देंगे तो माइनस में आ जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ट्वेंटी फाइव से थर्टी जाएगा तो ट्वेल्व बाई थर्टीन आ जाएगा, क्या आ जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टी। ओके, ये भी ब्रैकेट क्या हुआ, रिमूव हो गया। बोले किसी को प्रॉब्लम नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब फिर इसका एलसीएम लेंगे, forty one by ten minus, अब इसका एलसीएम लेंगे तो इसका भी थर्टी होगा। कितने टर्म में थर्टी आएगा बताइए, कितने टर्म में, मतलब बात समझ रहे हैं, कितने टर्म में थर्टी आ जाएगा बताइए। फोर का टेबल में, फोर का टेबल कितने बार पढ़ेंगे कि थर्टी आ जाएगा, यही ना। यहाँ पे नाइन नहीं है, नाइन तो होना चाहिए, देख लीजिए नाइन बाई क्वेश्चन नंबर, कौन सा क्वेश्चन है बाबू ये, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। Four one by ten, five by six, four one by ten को थोड़ा सा क्वेश्चन मिला लीजिए। Four one by ten minus two one by two, five by six और टू बाई, ठीक है, ठीक है, फोर टू जाए एट फोर, सॉरी क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ पे गलती हो गया है, टू के जगह पर थोड़ा सा हम फोर लिख दिए तो आंसर नहीं मिलेगा, इसलिए इसको टू बना लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे फोर लिख दीजिए तो टू टू जब फोर और फाइव बाई क्या होगा बाबू, फाइव बाई फोर होगा, ठीक है, नहीं तो आंसर नहीं आएगा बुक का, तो आप कहिएगा कि गलत है, तो इसलिए। अब बताइए फोर का टेबल कितने टर्म में आएगा बाबू, अब यहाँ पे क्या आ गया, फाइव आ गया, फाइव बाई सिक्स आ गया ना। अब ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे टू है तो यहाँ भी क्या होगा, नीचे टू होगा, यहाँ भी टू होगा, यहाँ भी टू होगा और यहाँ भी टू होगा। देखिए इसको इसलिए चेंज किए, चेंज नहीं करते तो अभी हम बनाते प्रोसेस तो सही था, लेकिन यहाँ पे जो है वो गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन में है वहीं रहना चाहिए ना, इसीलिए हम चेंज कर दिए है, ठीक है।
तो देखिए टू का टेबल फिफ्टीन, तो फिफ्टीन से फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा सेवेंटी फाइव, क्योंकि फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव। ओके, अभी तो एक टर्म में आएगा, सबको पता है, तो ट्वेल्व ही हो जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, फोर्टी वन बाई टेन है, forty one by ten minus seventy five से ट्वेल्व जाएगा तो कितना बचेगा, सिक्सटी थ्री अब बाई थर्टी। अब इसका भी एलसीएम निकालेंगे, क्या निकालेंगे, इसका भी एलसीएम। तो इसका एलसीएम मेरे प्यारे स्टूडेंट क्या होगा, थर्टी ही होगा। देख लो इसका एलसीएम क्या होगा, आखिर कैंसिल कर दें, आप चाहे तो कैंसिल भी कर सकते हैं या चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं, तो हम कैंसिल कर दे रहे हैं, कर दें, कैंसिल कर देंगे तो और आपके लिए सही होगा। देखिए कैंसिल, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, आइए कटाएंगे तो टेन हो जाएगा, क्योंकि इक्वल हो गया और आसान हो जाएगा। Forty one by forty one by ten और minus twenty one by ten, तो एलसीएम क्या हो जाएगा बाबू, ten. Forty one minus twenty one, तो बताइए फोर्टी वन से ट्वेंटी वन आएगा तो ट्वेंटी बचेगा, नहीं दिखाई दे रहा है, दिखाई दे के दिखाई देना चाहिए, ट्वेंटी बचेगा और ट्वेंटी बाई टेन तो जीरो से जीरो कट गया, यानी टू आपका आंसर आ गया। तो आप लोग बुक से मिला सकते हैं आंसर इसका, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए चेंज कर दिया। यहाँ पे देखिए हम क्या किए थे ना, यहाँ पे फोर कर दिए थे, यही मिस्टेक था, तो फोर कर दिए थे तो ये चेंज हो जाएगा, तो इसलिए टू करके बना दिए, आप मिला सकते हैं और वीडियो को स्टॉप करके ए टू जेड आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप देख सकते हैं। ओके, चलिए अब बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर कितना, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का बात करेंगे, एक से फोर्टीन और उसके बाद फिफ्टीन, यार पूरे क्वेश्चन को हम लोग पढ़ लेंगे। चलो, कितना नंबर बात करेंगे हम, अब क्वेश्चन नंबर कितना, तो question number thirteen. Question number thirteen क्या है, इसको थोड़ा हम लोग समझते हैं, ठीक है। दिखाई दे रहा है क्लीन, दिखाई दे रहा होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है one five by six plus two two by three minus two by two two minus three three by four, फिर bracket three four by five, फिर divided nine one by two, एक ब्रैकेट, फिर एक ब्रैकेट, फिर एक ब्रैकेट। ऐसा क्वेश्चन है। देखिए दिखाई दे रहा है ना, आई होप, हमें उम्मीद है कि सबको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो देखिए अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे थोड़ा अब देखते रहिए आप।
थोड़ा इसको हम सॉल्व करते हैं रेड से, ठीक है, कि आप सबको दिखाई दे। देखिए दिखाई दे रहा है रेड वाला, दिखाई देना चाहिए। हम क्या करते हैं, सबको सिंपल इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करते हैं सबको। तो देखिए सिक्स वन जा सिक्स और फाइव, एलेवन बाई सिक्स हो जाएगा। बोलिए किसी को प्रॉब्लम होगा तो बताइएगा, एलेवन बाई सिक्स हो जाएगा। थ्री टू जा सिक्स और टू, एट बाई थ्री हो जाएगा। थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री, फिफ्टीन बाई फोर हो जाएगा। हो जाएगा ना, बताइए। थ्री फाइव थ्री जा फिफ्टीन, नाइनटीन बाई फाइव हो जाएगा, नाइनटीन बाई फाइव। आप ही मेरे दोस्त बता दीजिए, डिवाइड है तो मल्टीप्लाई में जाएगा, तो यहाँ पे देखिए दो काम करते हैं, टू नाइन जा एटीन आ वन कितना हो जाएगा, नाइनटीन बाई टू, क्या हो जाएगा, नाइनटीन बाई टू। और जब आपको पता है कि डिवाइड से जब मल्टीप्लाई में जाता है तो पलट जाता है, तो टू बाई नाइनटीन हो जाएगा। कितने स्टूडेंट को समझ में नहीं आएगा, तो देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो समझ में आ जाएगा। देखो इसको तो ऐसे ही लिख दिए, फाइव थ्री जा ट्वेल्व, नहीं सॉरी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन आप फोर, नाइनटीन बाई फाइव। आपको पता है कि डिवाइड से मल्टीप्लाई में आता है तो पलट जाता है, तो देखिए इसको पलटते हैं तो टू नाइन जा एटीन आ एटीन आ वन नाइनटीन बाई टू हुआ, लेकिन इसको पलटेंगे तो टू बाई नाइनटीन हो जाएगा। आई होप समझ में आ गया आपको। अगले स्टेप देखते हैं, eleven by six plus eight by three, उसके बाद क्या है मेरे प्यारे स्टूडेंट, फिफ्टीन बाई फोर। अब इसको सॉल्व कर देंगे, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा थोड़ा सा देखते हैं। फिफ्टीन बाई फोर है ना, ये क्या आएगा इसको देखते हैं, फिफ्टीन बाई फोर। अब आप ही बताइए कि नाइनटीन से नाइनटीन क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, ये टू बाई फाइव बचेगा कि नहीं, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए और बताइए टू बाई फाइव बचेगा कि नहीं बचेगा, two by five, very good. अब देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, ये भी कट जाएगा और ये भी कट जाएगा, तो थ्री बाई टू हो जाएगा। देखिए तो दिमाग लगाइए, दिखाई दे रहा है, ये हो जाएगा eleven by six plus eight by three minus, अब बताइए ये थ्री बाई टू हो जाएगा कि नहीं, माइनस में थ्री बाई टू, बोलिए ये भी ब्रैकेट हट जाए, थ्री बाई टू हो जाएगा, समझ में आ रहा है, ओके। अब इसका भी एलसीएम लेंगे, तो देखिए एलेवन बाई सिक्स प्लस इसके एलसीएम होगा सिक्स, तो थ्री टू जा तो एट सिक्सटीन हो जाएगा, और थ्री टू थ्री जा तो नाइन हो जाएगा। आपको आना चाहिए एडिशन सब्ट्रैक्शन, ये सब अब नहीं बताएंगे अब क्लास में। <clears throat> Eleven by six plus sixteen में से बाबू नाइन जाएगा ना तो क्या बचेगा जानते हो, सेवन बचेगा, ये सिक्स है। अब बताओ सिक्स सिक्स का एलसीएम क्या होगा, सिक्स होगा, यहाँ पे इलेवन है या प्लस सेवन है। एटीन बाई सिक्स होगा, कटा देंगे तो थ्री होगा, यानी थ्री हो गया आंसर। तो आई होप आप समझ गए। ये क्वेश्चन में कितना था, थर्टीन। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। कितना, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसको देखते हैं। देखिए कोई भी क्वेश्चन जो है आसान नहीं होता है और कोई भी क्वेश्चन भारी नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी काफ़ी आसान है, देख लीजिए। क्वेश्चन फोर्टीन है four four by five divided two one by five minus one by two one one by four minus one by four minus one by five. अब ध्यान दीजिए यहाँ पे एक रिंग है, और फिर ये ब्रैकेट बंद है, और फिर ये ब्रैकेट बंद है। ओके, चलिए इसको सॉल्व करें ना, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करते हैं रेड पेन से या ब्लू पेन से सॉल्व करते हैं इसको। देखिए सबसे मेरा पहला काम है कि सबको क्या करना है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कर लेना है। फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी फोर बाई क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर बाई फाइव हो जाएगा, डिवाइडेड फाइव टू जा टेन और एक इलेवन बाई फाइव हो जाएगा। बोलिएगा कहीं भी दिक्कत होगा तो बोलिएगा। फोर वन जा फोर, फाइव बाई फोर हो जाएगा, और माइनस वन बाई फोर और माइनस वन बाई फाइव। देखिए किसी को कोई दिक्कत, कोई दिक्कत या कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब सबसे पहले बाबू इसको सॉल्व करेंगे, इसको, इसको सबसे पहले सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलो सॉल्व करें ना, बोलो। तो चलिए सॉल्व करते हैं उसको। ट्वेंटी फोर बाई फाइव को ऐसे ही लिख देते हैं, ऐसे ही लिखना पड़ेगा। एलेवन बाई फाइव बी को, वन बाई टू को भी, आई फाइव बाई फोर को ही इसीलिए। अब इसको जब सॉल्व करेंगे मेरे प्यारे स्टूडेंट, तो इसका एलसीएम जानते हो क्या होगा, इसका एलसीएम ट्वेंटी हो जाएगा और यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फोर हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? देखिए दिमाग लगाइए, हो जाएगा। अगर समझ में आ रहा है तो बोलिए। कुछ नहीं किया हमारे प्यारे स्टूडेंट। फाइव फोर का एलसीएम ट्वेंटी, फोर का टेबल ट्वेंटी फाइव टर्न में आएगा, आप फाइव का टेबल ट्वेंटी फोर टर्न में आएगा, तो लिख दिए, इसमें क्या शिकायत है। आगे देखते हैं। Twenty four by five divided by eleven by five minus one by two, five by four, अब माइनस, अब देखिए फाइव माइनस फोर बाई क्या है इतना, तो फाइव में से फोर जाएगा तो वन बाई ट्वेंटी हो जाएगा कि नहीं, बोलिए। किसी को प्रॉब्लम, किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। Twenty four by five divided by Eleven by five minus one by, अब इसका एलसीएम लेंगे बाबू तो बताओ क्या होगा, ट्वेंटी होगा। तो बताओ फोर का टेबल फाइव बेर में आएगा तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, आई वन रहेगा, रहेगा ना। आगे बढ़ते हैं, आगे देखो twenty four by five divided by, अब देखो eleven by five minus one by two, और जब इसको सॉल्व करेंगे बाबू तो बताओ ट्वेंटी फोर बाई ट्वेंटी हो जाएगा कि नहीं, हो जाएगा, दिमाग लगाओ, हो जाएगा, वेरी गुड सर, हो जाना चाहिए, हो जाएगा कि नहीं ये बताओ, हो जाएगा सर। ओके आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं इसके अगले स्टेप, अगले स्टेप देखिए, अगला स्टेप है इसका कि twenty four by five divided by, ठीक है, डिवाइडेड बाई, देखिएगा वहीं लिख रहे हैं जो क्वेश्चन थे, eleven by five minus one by two into twenty four by twenty, यही था ना, ये ट्वेल्व हो जाएगा, कटाएंगे तो सिक्स हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। इसको कैंसिल करते हैं, twenty four by five divided by, आप देखिए जिस स्टूडेंट को एक कैंसिल करना नहीं है तो एक बार समझ लीजिए, टू से ट्वेंटी फोर को करेंगे तो ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व को टू से करेंगे तो सिक्स, और टेन को करेंगे तो ट्वेंटी को करेंगे तो टेन, सिक्स को टू से करेंगे थ्री, और टेन को टू से करेंगे फाइव। तो यहाँ पर लिख देंगे eleven by five minus three by five, जो बचेगा वही लिखेंगे ना। ओके अब देखिए twenty four by five divided by, इसके एलसीएम होगा फाइव, तो इलेवन माइनस थ्री हो जाएगा। बोले किसी को problem, twenty four by five divided, आप बताइए इलेवन में से थ्री जाएगा तो कितना बचेगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, एट बाई फाइव बचेगा। आपको अब पता है कि ट्वेंटी फोर बाई फाइव है, और इसको मल्टीप्लाई बाई five by eight, eight three जा, और फाइव से फाइव यानी थ्री हुआ, आंसर बन गया। कितना आसान है, बहुत आसान है। अगर आप बनाना चाहे एक दो बार देखेंगे तो ज़रूर सब आ जाएगा बनाना, ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा। अब लास्ट क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन को बता देते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। मेरे प्यारे स्टूडेंट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन जो है बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है। देखिए seven one by two minus two one by four divided by one one by four minus one by two Three by two minus one by three minus one by six. जो स्टूडेंट इसके पहले वाला क्वेश्चन को समझ गया होगा, इसके पहले वाले क्वेश्चन को जो समझ गया यानी फोर्टीन नंबर, उसके लिए काफ़ी आसान है, और जो नहीं समझा उसको काफ़ी इजी नहीं है उसके लिए, ठीक है, उसके लिए इजी नहीं है। तो चलिए देखते हैं, इसको बनाते हैं। सबसे पहले सिंपल फ्रैक्शन में कर लेंगे इसको, तो सबको कर लेंगे। तो सेवन टू जब फोर्टीन, फिफ्टीन बाई टू हो जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, माइनस फोर टू जा एट, नाइन बाई फोर हो जाएगा। आप देखिए इसको करेंगे फोर वन जब फाइव बाई फोर हो जाएगा, माइनस वन बाई टू। अब बाकी सब तो ऐसे ही है, तो इसको कोई दिक्कत पहुंचाने की हमको मतलब कोई दिक्कत पहुंचाने वाली बात नहीं है। ये ब्रैकेट जरूर दीजिएगा, ठीक है, दे रहे हैं जो, नहीं तो गलत हो जाएगा। Fifteen by two minus nine by four divided five by four minus one by two three by two. अब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका एलसीएम जानते हो क्या होगा, इसका एलसीएम सिक्स होगा, तो थ्री टू जा आइए वन जा। आप देखिए इसके बाद आप समझ जाएंगे, fifteen by two minus minus है ना, nine by four divided by five by four minus one by two. अब देखिए ध्यान से, इन टू में ये, ये थ्री बाई टू, उसके बाद आ जाएगा क्या आ जाएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट बता दीजिए, टू में से वन जाएगा तो वन, वन बाई सिक्स आ गया। बोलिए किसी को प्रॉब्लम? अब जब ये आ गया तब फिर इसको सॉल्व करेंगे, करेंगे ना, बोलिए समझ में आ रहा है? कमेंट करके बताइएगा, हम आपके कमेंट का इंतज़ार करेंगे, किसी को भी दिक्कत होगा तो। फिर क्या करेंगे, इसका एलसीएम यहाँ पे उतारेंगे, fifteen by two minus nine by four divided by five by four one by two. अब इसके एलसीएम क्या होगा मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसके एलसीएम होगा सिक्स, टू थ्री जा तो थ्री थ्री जा नाइन, अब वन होगा, होगा ना, देख लीजिए नाइन माइनस वन होगा, वेरी गुड। अब फिर एक स्टेप अगला चलेंगे, तो fifteen by two minus nine by four divided by five by four minus one by two. अब बताइए नाइन में से वन जाएगा तो एट बचेगा, तो यहाँ पे एट बाई सिक्स लिख देंगे। बोलिए कोई दिक्कत? दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, कोई कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए ये इसको कैंसिल भी कर देंगे, ये फोर हो जाएगा और टू से कटाएंगे तो ये थ्री हो जाएगा, यानी टू बाई क्या हुआ थ्री, याद रखिएगा टू बाई थ्री। आप वीडियो को दो तीन बार देखेंगे ना तब तो जाकर अच्छा से समझ में आएगा, एक बार से कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। सोचिएगा कि एक बार समझ के बाहुबली बन जाए, एक बार मेहनत करके बाहुबली बन जाए, तो ये पॉसिबल नहीं है। Nine by four Divided by five by four minus one by two into four by three, four by three, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, फोर बाई थ्री हो गया ना, फोर बाई थ्री ही आया था ना, देख लीजिएगा वन बाई टू इसके पहले हम कटाए थे तो फोर बाई थ्री है, ठीक है, four by three, eight by six आया था तो इसको फोर बाई थ्री कर दिए, ठीक है। क्या किए थे जीरो के देख ले एक बार, टू से तो फोर हुआ, ये वन बाई टू है तो ये फोर हो गया। अच्छा इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर तो सिक्स हो ही जाएगा, ठीक है। एक मिनट, वन बाई टू है क्या, अब फोर बाई क्या है, eight by eight by six है, एट बाई सिक्स, तो इसको two by three, two by three आ जाएगा, ठीक है, टू बाई थ्री आएगा, कैंसिल करेंगे तो टू बाई थ्री आ जाएगा। देखिए टू बाई थ्री आ जाएगा ना। अब देखिए इसको fifteen by two minus nine by four divided by five by four minus two by three हो जाएगा। बोलिए किसी को प्रॉब्लम? अब देखिए इस सब आपको इसलिए स्पीड बता रहे हैं ना कि आप दो तीन बार वीडियो के थोड़ा सा स्लो करके भी आप देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप स्पीड में ही देखेंगे, ठीक है। तो आप फिफ्टीन बाई टू लिख दिए, आई जैसे है वैसे उतार दिए, देखिए कुछ नहीं कर रहे हैं, जैसे है वैसे। एलसीएम होगा ट्वेल्व, क्या होगा एलसीएम ट्वेल्व, ये फिफ्टीन माइनस एट हो जाएगा क्योंकि फोर का टेबल थ्री था फिफ्टीन और थ्री फोर तो फोर टू जाए एट, समझ गए। अब देखिए fifteen by two minus nine by four divided by fifteen में से एट जाएगा तब अब कितना बचेगा, फिफ्टीन में से एट जाएगा तो सेवन और यहाँ पे ट्वेल्व है। अब इसको भी बाहर निकालेंगे तो fifteen by two minus nine by four divided seven by twelve हो जाएगा, क्या हो जाएगा सेवन बाई ट्वेल्व। अब मेरे प्यारे student fifteen by two minus nine by four आई पलटेगा तो ट्वेल्व बाई सेवन हो जाएगा, बताइए ट्वेल्व बाई सेवन हो जाएगा। अब जो कटने वाला है कटा देंगे, फोर थ्री जा, अब कटेगा नहीं कटेगा तो फिफ्टीन बाई टू माइनस कितना हो जाएगा जी ट्वेंटी सेवन बाई सेवन, देखिए नाइन थ्री जा ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन और बाई सेवन, इसके एलसीएम लेंगे तो फोर्टीन होगा, होगा ना। टू का टेबल फोर्टीन सेवन तो सेवन, सेवन फिफ्टीन सेवन जा क्या होता है वन हंड्रेड फाइव और माइनस सेवन टू जा तो सेवन टू जा तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर हो जाएगा। इसको माइनस कर देंगे फिफ्टी वन, यह हुआ फोर्टीन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कर देंगे तो थ्री नाइन बाई फोर्टीन ये आंसर हो जाएगा। ओके, दिखाई दे रहा है आंसर, ये आंसर। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको एक बार में समझ में नहीं आएगा तो दो तीन बार देखिएगा, दो तीन बार समझ में नहीं तो आपको हमको मैसेज कीजिएगा, उसके बाद नहीं आएगा तो आप क्लास में हमसे मिल लीजिएगा। ओके, आई होप अगले क्लास हो सकता है इंग्लिश का भी क्लास आज चले तो हम बता देंगे आपको, और नहीं तो कल से मंडे से कंफर्म में चलेगा। ओके।